हेलो एवरीवन, पीरियड्स के दौरान महिलाओं को गुस्सा क्यों आता है, आज हम इस वीडियो में PMS के बारे में डिस्कस करेंगे। दोस्तों, लड़कियों और महिलाओं के जीवन में पीरियड्स का आना एक नॉर्मल हिस्सा है कि यदि किसी महिला को अगर बच्चे को जन्म देना है तो उनके लिए उनका पीरियड्स आना बहुत ही महत्वपूर्ण और ज़रूरी होता है। कुछ कुछ महिलाओं को पीरियड्स आने से पहले पता ही नहीं चलता कि पीरियड्स आने वाले हैं, मतलब पीरियड्स में कोई दर्द नहीं होता है, सब नॉर्मल रहता है। बट कुछ महिलाओं में पीरियड्स आने से पहले इतना ज़्यादा दर्द होता है कि बिस्तर से उठने का मन ही नहीं करता है, उनको उठने की हिम्मत ही नहीं होती है। पीठ में दर्द, पेट में दर्द, थकान, ये सब होने लगता है। इस कंडीशन में महिलाएँ पीठ पर, पेट पर सिकाई करती हैं और मेडिसिन लेती हैं, जिससे थोड़ा बहुत आराम मिलता है। जिन्हें इस तरह के लक्षण होते हैं उन्हें एक दो दिन पहले से ही पता चल जाता है कि पीरियड आने वाला है, बिकॉज़ नॉर्मल पेन होने लगता है, बेचैनी होने लगती है, कुछ अच्छा नहीं लगता है। और कुछ लड़कियों को चार पाँच दिन पहले ही बेचैनी शुरू होने लगती है, एकदम चिड़चिड़ी होने लगती हैं, छोटी-छोटी बातों पर गुस्सा होने लगती हैं। तो इसे premenstrual syndrome कहते हैं, यानी कि PMS कहते हैं। ओके, PMS होता क्या है, आइए इसको जानते हैं। विशेषज्ञों का मानना है कि PMS होने के लक्षण में एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरॉन हार्मोन के लगातार बदलते रहते हैं। ये दोनों हार्मोन प्राकृतिक रूप से उतार चढ़ाव करते रहते हैं। मेंस्ट्रुअल साइकिल में ओव्यूलेशन के बाद होने वाले ल्यूटियल स्टेज के दौरान यह दोनों हार्मोन चरम पर पहुंच जाते हैं और तेज़ी के साथ घटना शुरू हो जाते हैं। बॉडी में अचानक से हुई इस हार्मोनल बदलाव की वजह से महिलाओं को पीरियड के दौरान चिंता, चिड़चिड़ापन और मूड में अन्य परिवर्तन होने की प्रॉब्लम हो, होना स्टार्ट हो जाती है। PMS में दो प्रकार के लक्षण देखने को मिलते हैं, जिनमें से शारीरिक लक्षण इस प्रकार हैं। ब्लीडिंग की समस्या होने लगती है, पेट फूलने जैसा लगता है, शरीर में ऐंठन होने लगती है, ब्रेस्ट में सूजन आ जाती है और दर्द भी होता है, गले में खराश महसूस होती है। दोस्तों, पीरियड जब तक रहता है पेट खराब भी हो जाता है, लगातार सिर में दर्द बना रहता है, पीठ और मांसपेशियों में दर्द होता है, पेट में मरोड़ का दर्द होने लगता है, गैस की भी प्रॉब्लम होती है। कई बार तो शोर और तेज़ प्रकाश भी बर्दाश्त नहीं होता है। मानसिक लक्षण मतलब मेंटल सिम्टम्स तो और भी खतरनाक ज़्यादा परेशान करते हैं। इसमें टेंशन हमेशा बनी रहती है, बिना बात के आप बेचैनी महसूस करती हैं, रोने का दिल करता है, खाने को लेकर क्रेविंग होने लगती है, मतलब किसी को स्पाइसी और किसी को बहुत मीठा खाने का मन करने लगता है, चिड़चिड़ापन होने लगता है, छोटी-छोटी बातों से गुस्सा आने लगती है, थकान महसूस होती है, कोई भी बात याद रखने में प्रॉब्लम होती है, खूब स्ट्रेस जैसा होने लगता है, कई बार मूड लगातार बदलते रहते हैं। दोस्तों, ज़रूरी नहीं है कि ये सब लक्षण एक साथ हों, पर हाँ, इनमें से चार पांच सिम्टम्स हैं तो आपको PMS है। पीरियड के शुरू होने के चार दिन बाद PMS लक्षण ख़त्म हो जाते हैं। आइए जानते हैं PMS से बचाव के उपाय।
दोस्तों, अभी तक PMS के बारे में कोई सटीक जानकारी या कोई स्पष्टीकरण नहीं है कि महिलाओं को PMS आखिर होता क्यों है, इसका कोई solid treatment नहीं है। पर PMS में कुछ उपाय की मदद से इसके लक्षणों में कमी कर सकती हैं, जिससे आपको ज़्यादा तकलीफ सहन नहीं करनी पड़ेगी। जैसे पेट की सूजन ठीक करने के लिए तरल पदार्थ पी सकती हैं। इसमें लाल रास्पबेरी पत्ती या कैमोमाइल जैसी हर्बल चाय ले सकती हैं। आप ज़्यादा तला भुना ना खाएं, भारी भोजन ना करें, हेल्दी खाना खाएं, खूब फल और हरी सब्जियां खाएं, कॉफ़ी और एल्कोहल से बचें, ज़्यादा नमक और चीनी का सेवन ना करें, रोज़ाना व्यायाम करें जिसमें योगा करें, मेडिटेशन करें और डीप ब्रीथिंग एक्सरसाइज करें, इससे बहुत ही रिलैक्स मिलता है। ज़्यादा तनाव ना लें, स्ट्रेस कम लें। ऐंठन और मूड से जुड़े लक्षणों से राहत पाने के लिए आप डॉक्टर से folic acid, vitamin B six, calcium, magnesium जैसे सप्लीमेंट ले सकती हैं। ओके दोस्तों, सूर्य की रोशनी, भोजन या सप्लीमेंट आहार के माध्यम से अधिक विटामिन डी प्राप्त करने का प्रयास करें, इससे आपको PMS में काफ़ी मदद मिलेगी। आपको अच्छी नींद लेनी चाहिए और ये सब फॉलो करने के बाद भी प्रॉब्लम बनी रहे तो डॉक्टर को दिखाएं। ओके, अपने PMS के बारे में जो भी लक्षण जाना, इनमें से कौन शारीरिक और मानसिक लक्षण है, कब शुरू होते हैं, यानी कि पीरियड के छः दिन पहले ये दिखाई देने लगते हैं और पीरियड के चार दिन बाद ये लक्षण खत्म हो जाते हैं, तो आपको PMS के सिम्टम है। ओके, अगर आपको दो तीन महीने से कंटिन्यूसली ऐसा हो रहा है तो ये PMS के लक्षण है। ओके दोस्तों, अगर आप पीरियड के दौरान काम नहीं कर पा रही हैं, हमेशा डिप्रेशन में रहती हैं, तो ये PMS से ज़्यादा हो सकता है, जिसे PMDD कहते हैं, यानी कि premenstrual डिस्फोरिक डिसऑर्डर कहते हैं। PMDD बीमारी PMS जैसी सेम ही होती है। देखा जाए तो PMS और PMDD में कोई ख़ास फ़र्क नहीं है। PMDD जो है PMS का ही बढ़ा हुआ रूप है। जब PMS के लक्षण ज़्यादा बढ़ने लग जाएं और उनकी वजह से महिलाओं को ज़्यादा और लंबे समय तक समस्याएं होने लगे तो उसे ही PMDD कहा जाता है। PMS की तरह PMDD के लक्षण में एस्ट्रोजन, प्रोजेस्टेरॉन और सेरोटोनिन के स्तर में उतार चढ़ाव के कारण हो सकते हैं। दोस्तों, सेरोटोनिन एक न्यूरोट्रांसमीटर होता है। बता दें कि सेरोटोनिन को हैप्पी हार्मोन भी कहा जाता है, जो आपके मूड को कंट्रोल करता है। इसके कम होने से डिप्रेशन, गुस्सा, चिड़चिड़ापन आदि लक्षण दिखने लगते हैं। अगर PMDD हो तो PMDD होने पर आपको निम्न लक्षण हो सकते हैं, जैसे बिना किसी कारण अचानक से उदास होना और लंबे समय तक उदासी बने रहना। इसमें पीरियड शुरू होने के एक या दो हफ्ता पहले से ही चिड़चिड़ापन स्टार्ट हो जाता है, जो डिप्रेशन और एंजाइटी की तरफ बढ़ने लगता है। दर्दनाक ऐंठन होना, जो कि मेडिसिन लेने पर भी ठीक नहीं होता है। दोस्तों, PMDD पाँच परसेंट महिलाओं में ही देखा गया है, बट PMS जो है लगभग सभी महिलाओं में होता है। वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत शुक्रिया। मिलेंगे अगले वीडियो।